हिमाचल के भाजपा मंद्री राकेश पठानिया अपने बेटे भवानी पठानिया पर कांगणा जिले में उनके ग्रह विधान सबाक शेत्र नूरपुर स्थित कांगणा सेंट्रल कोपरेटिव बैंक में हुए संदिग्द नकद लेंदेन के आरोपों के चलते मुश्किलों म घिरते नजर आ रहे हैं नूरपुर से ही भाजपा नेता रुणवीर सिंग निक्का सहित पूर्व ब्लॉक अध्यक्ष लेख राज शर्मा व दिलबाग गुलेरिया जिला भाजपा किसान मोचा के पूर्व नेता रमेश शर्मा जिला भाजपा पंचायती राज प्रकोष् अनिल और पूर्व ब्लॉक समीती सदस्य विपिन शर्मा ने जैराम सरकार में वन मंत्री के खिलाफ खोले आम मूर्चा खोल दिया है बुधवार कुधर्म शाला में अपने समर्थक नेताओं संग प्रेस वारता कर निका ने आरोब चड़ा कि मंत्री पुत्र भवानी पठानिया ने कांगड़ा बैंक में जो नकट लेंदेन किये हैं वो संदिग्द वलून रिकवरी के नियमों के खिलाफ हैं निका ने कहा कि मंत्री पुत्र ने 13 लाख रुपय का कर्ज लेकर एक स्कॉर्प्यो गाड़ी खरी दी लेकिन यह कर्ज महज चार माह में नगट चुका दिया और तो और बैंक में कर्ज का निप्टारा होने से पहले ही मंत्री पुत्र ने ये गाड़ी अपने एक दोस्त को बेच दी वो दस्तावेजों से कथित तोर पर छेड़ चार कर इसी गाड़ी के नाम पर एक और कर्ज ले लिया निका बोले मैंने सरकारी एजंसियों को 48 घंटे के भीतर इस मामले में कारिवाई का अल्टीमेटम दिया है अनिता हम इसे लेकर उच्छिन्याया ले जाएंग उन्होंने कहा कि लोगों को धन की बंदर बाट व दस्तावेजों से छेड़ चाड़ के पीछे की वजह जानने का अधिकार है निका ने कहा कि वह इस मामले की लिखिच शिकायत आयकर विभाग के अधिकारियों से करेंगे बैंक के अधिकारियों से भी सूचना के अधिकार नियम के तहट जानकारी मांगी जाएगी पूरी जानकारी मिलने के बाद आएकर विभाग के पास विस्तरिच शिकायत दर्ज करके इस मामले की गहन जांच की मांग करेंगे उधर वनमंत्री के पुत्र भवानी पठानिया ने संपर्क किये जाने पर अपना पक्ष रखते हुए कहा है कि उन्होंने कांगडा केंद्रिय सहकारी बैंक को लोन मामला निटाने के लिए पूरे नियमों वह तै प्रक्रिया के तहट रकम चुकाई है भवानी बोले मुझ पर वह मेरे पिता पर आधार ही नारोप लगाने वाले लोगों पर मैं मान हानी का केस दर्ज करवाऊंगा